नमस्ता दोस्तों कंपर्शन एकडमी के यूटूब पोर्टल पे आपका श्वागत है आईए आज हम लोग साहित की एक जलक चल रही है उसमें साहित की एक जलक की ये पंद्रवी सिरीज है आप लोगों को वाट्सअप पर पीडियप भेजा जा चुका है जितने भी लोगों आप लोगों को ये पीडियप भेजी जा चुकी है आज ये पंद्रवी सिरीज हो रही है यदि आप भी हमारे चैनल पर नए हैं और अगर आपको भी पीडियप चाहिए साहित की एक जलक की सिर्फ साहित की एक जलक की ध्यान लखिएगा तो आप हमारे नंबर पर पूरा वीडियो पूरे प्रस्ट हल कराए जाएंगे तो ये पूरा पीडियप आपको मिल जाएगा साथ ही हमारे निबंध इकाई से नया बैच प्रारम हो चुका है यदि आप जॉइन करना चाहते हैं तो आप हमारे दिये गए नंबर पर वाट्सेप करके फीसर सारी जान पर आप वाट्सेप करेंगे साहित की एक जलक लिपकर तो बगएर किसी फीस के आपको यह पीडियप मिल जाएगा जिस पीडियप से आप देख रहे हैं कि वीडियो बनाया जा रहा है जो यह सिरीज आपको हल कराई जा रही है यह आपको मिल जाएगी यदि आप पेड़ जाएग करना चाहते हैं जिसमें की कंप्लीट स्लेबस का आपको पीडियफ नोट्स कंप्लीट स्लेबस से आपको प्रतिदिन टेस्स सिरीज प्रतिदिन डिस्क्रिप्टिव वीडियो लेक्चर और प्रतिदिन लाइट वक्षा कराई जाती है तो अगर उस बैच को देखते हैं निबंध लेखक जिधर चलता है उधर अपनी संपूर मानसिक सत्ता अर्थात बुद्ध और भावात्मत हिर्दें दोनों को साथ लिए रहता है उप्रोक्त कथन किसका है आपका उत्तर हो जाएगा आचार रामचंद्र शुक्ल वैसे आचार रामचंद्र शु भाग एक के संपादक स्वयम रामचंद्र शुक्ल हैं भाग दो के संपादक विशनात प्रसाब मिश्र हैं भाग तीन के संपादक नामोर सिंग हैं भाग चार के संपादक कुसम चतुरवेदी हैं और ओम प्रकास सिंग हैं भाग एक में कुल संग्रहित निबंधों की संख कभिता क्या है कभिता क्या है बोंग कि थिन सत्रह निबंध में से प्रारम के जो 10 निबंध आप देखेंगे वह मनोविकारों पोराधारित है और अन्तिम जो सात निबंध है वह साहित्ती मिज़ी से संबंदित आब कुछ लोग सोच रहे हैं एक कराएं हैं उत्तर आगे नहीं बता रहे हैं और बिस्तिन द्लस्ति बहुत ज्यादा चल रहें कहीं की अगर तैयार होते जा रहे हैं अगर आपको याद है तो उसका रिवीजन हो रहा है नहीं याद है तो आपको नहीं चीजे पता चल रही है तो चिंतामणी भाग एक में जो 17 निबंद हैं प्रारंभ के 10 निबंद यानि भाव या मनोविकार उत्सास रध्धा भक्ति करुणा इर्षया भय और क्रोध ये जो 10 निबंद हैं ये मनोविकार पराधारित हैं और अंतिम जो साथ निबंद हैं कविता क्या है भारतेंद हरिश्चन तुलसी का भक्ति मार्ग मानस की धर्म भूमी कावि में लोकमंगल की साधनावस्था साधार्णी कर्ण और व्यक्ति वैच कौन सा है प्रश्चन संक्या दो देखें निम्न में स्यासत विकल्प कौन सा है आचार नंदुलारे वाजपी फरिस्वनात रेनु के बारे में कहा है कि इतना प्रभावसाली लेखक बहुत दिनों बाद बाद बैदा हुआ बिल्कुल सही है रस्प्रिया तथा तीन बिंद पत्रिका में प्रकासित होती थी गलत है सभी कहानिया नहीं हाँ विस्मित्र पत्रिका में प्रकासित हुई है लेकिन सभी कहानिया नहीं आप देखेंगे 1945-46 के आसपास कि कुछ कहानिया जो ये कलकत्ता से प्रकासित होने वाली पत्रिका है विस्मित्र उसमें प्रकासित ह होती थी कुछ कहानिया ना कि सभी कहानिया तो आपका गलत विकल्फ हो जाएगा डी अगला प्रस्म देखें हरिसंकर परसाई निम्ण में से किस पत्रिका में उदार नाम से लिखना प्रारंब किया था तो आपका उत्तर हो जाएगा डी प्रहरी पत्रिका में परसाई जी ने उदार नाम से लिखना प्रारंभ किया था निम्द में से कौन सी रचना हरिसंकर परसाई की नहीं है तो आपका उत्तर हो जाएगा डी आपने मेरी रचना पढ़ी यह किसका है तो हजारी प्रसाद दुवेदी का है ज्यान रखना हजारी प्रसाद दुवेदी का है अगला प्रसंद देखें रामप्रिक्ष वेनिपूरी की भाषा के सम्मंध में किसने कहा है कि उनकी भाषा चपल खंजन सी फुदक्ती चलती है तो आपका उत्तर होगा भी शिवपूजन सहाय ने कहा है कि रामप्रिक्ष वेनिपूरी की भाषा चपल खंजन सी फुदक्ती चलती है और वैसे मैतली स्रण गुप्त की अगर बात करें तो मैतली स्रण गुप्त ने कहा कि ये लेखनी या जादू की छणी है लेखनी या जादू की छणी है रामबिरिक्चि बेनिपूरी की भाषा के वारे में महितलिस्ण गुप्त ने भी कहा है कि ये लेखनी है ये जादू की छणी तो ऐसे भी इसके महितलिस्ण गुप्त का जो कतन है इस पर भी प्रस्ण पूछा जा सकता है कोई टाटिया सिला विचित्र पैजामा और फटे हुए काले खुर्दरे कंबल का घिलाप जैसा कुर्टा गले में लटकाए भालू के समान घूम रहा है कोई कोपिन धारी तार-तार सूती कोट पहने कमर में बोज बांधने की मोटी रसी लपेटे और रूखे बालों की को खुजलाता हुआ सा जैसा कांटे दार जनतु जान पड़ता है उपरोग्त पंक्ती किस रचना की है आपका उत्तर हो जाएगा यहाँ पर सी इस्मिर्ति की रेखाएं इस्मिर्ति की रेखाएं यह भी आप लोगों के पाठिकरम में है पथि के साथी भी आपको पढ़ना है तो छै का उत्तर हो जाएगा आपका सी इस्मिर्ति की रेखाएं तुम करनक किरन के अंतराल में लुक छिप कर चलते हो क्यों उप्युक्त पंक्तियां जैसंकर प्रसाद के नाटक के किस पात्र द्वारा कहा गया है कारनेलिया अलका सुवासिनी देवसेना तो चंद्रगुप्त नाटक जो चंद्रगुप्त नाटक है उसमें जो सुवासिनी है सुवासिनी का ये गीत है अगला प्रस्न देखें जिभिया ऐसी बावरी कही गई सरग पताल आप पहुं कही भीतर रही जूती खाते कपाल उप्रोप्त पंगती किसकी है तो आपका उत्तर हो जाएगा बी रहीम की है अब कई लोग इस पर लगा देंगे कि नहीं ये कवीर का है ध्यान रखिए ये पंगती रहीम की है कि जिभिया ऐसी बावरी कही गई सरग पताल आप पहुं कही भीतर रही जूती खाते कपाल अगला प्रस्न देखें आह वेदना मिली विदाई मैंने भ्रमोस जीवन संचित मदकरियों सी भीक लुटाई ये पंगती जैसंकर प्रसाद के किस नाटक का है तो आपका उत्तर हो जाएगा एसकंध गुप्त नाटक का है एसकंध गुप्त नाटक का है उत्तर ए हो जाएगा निम्ण में से कौन सा सुमेलित नहीं है हरिस्चंध पुराण जाखुम नयार तो आपका उत्तर हो जाएगा स्वाती तिरुनाल जो स्वाती तिरुनाल रचना है यह नारायन दास का नहीं है यह है आप लिख लें राम वर्मा का राम वर्मा लिख लीजिए स्वाती तिरुनाल रचना है राम वर्मा की मुल्ला वजही कृत सवरस में कैसा गद्ध है वेंगात्मक है या ललित है या तुलनात्मक है या पद्धात्मक है तो आपका उत्तर हो जाएगा यहाँ पर भी ललित दक्नी हिंदी की प्राचीनतम रचना कौन सी है अब्दुसमत का तफसीर वहाबी मुल्ला वजही का सवरस गेशूद राज का मिराजुल आसकीन साइद हुसाइन अली का चार दरवेश तो आपका उत्तर हो जाएगा C गेशूद राज का मिराजुल आसकीन किसी ने एक बार पूछा भी था साइद कमेंट पे साइद सागर या किसी कमेंट मैसेज आया था तो मैंने वहाँ पर विताया था कि जहां बेज जिस भी गाइड से आपने पढ़ा है या जिस भी आयोग ने उत्तर दिया है वह गलत है साइद कोई दूसरा उत्तर वहाँ पर दिया गया था तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा सी गेशूद राज का मिराजुल आसकीन निम्न में से किस गरंथ में हिंदु दर्बार और भारती जीवन पध्धती का यथार्थ चित्रन हुआ है वन रतनाकर महापुराण राउल वेल उक्ति व्यक्ति परकरण तो उत्तर हो जाएगा आपका ए वन रतनाकर तेरह का उत्तर ए होगा वन रतनाकर जहाँ पर विस्तरित बताने लाएक है वहाँ पर मैं खुद बताते चलना हूँ आप लोगों को सत्य के प्रकास का साधन बनकर जिसकी प्रगाढ अनुबूती उनको हुई थी उसकी कविता सुमय उनकी जिहां पर आवेठी यह कथन कभीर दास के बारे में किस ने कहा है आपका उत्तर हो जाएगा D. श्यामसंदर दास ने कहा है उत्तर हो जाएगा आपका में बिठलनात ने पुष्टि मार्ग का जहाज कहा बिल्कुल सही राधा रास पंचाध्याई को हिंदी का गीत गोविंद कहा जाता है बिल्कुल सही है पुष्टि मार्ग की असापना मध्वाचारे द्वारा किया गया गलत है पुष्टि मार्गी की असापना वल्लभाचार के द्वारा किया गया ना कि मध्वाचारे काबे संपर्दायों का सही विकास करम क्या होगा जिसमें रज संपर्दाय, ध्वनी संपर्दाय, अलंकार संपर्दाय, रिती संपर्दाय, वक्रोग संपर्दाय और अउचित्य संपर्दाय दिया गया है ये 6 संपर्दाय आपके प अर अंत में अउंचिते, इनके प्रवर्तक का नाम जरूधान रखिए, रस्त संपरदाय के भरतमुनी हैं, अलंकार के भामा हैं, रिती के वामन हैं, वक्रोक्ती के कुंतक्ख हैं, ध्वनी के आनंद वर्धन हैं, और अऊचिते के छे मेंद्र हैं, इन से मिलाने के लिए अक्सर परिक्षा में प्रश्ण आता ही आता है राश्ट गीत में भला कौन वह भारत भाग्य विधाता है फटा सुतनना पहने जिसका गुन हर्चरना गाता है ये पंक्ती किस रचनाकार की है तो आपका उत्तर हो जाएगा ए रगवीर सहाई की है आता है कि प्रश्ण को घुमाकर पूछा जा अगर घुमाकर पूछा जाता है तो ध्यान रखना रगवीर सहाई की जो कविता है अधिनायक, ध्यान रखना, अधिनायक, अधिनायक की यह पंक्ती है, रगवीर सहाई की रचना, अधिनायक की यह पंक्ती है, निम्न में से किस कहानी का प्रकासन सरस्वती पत्रिका में नहीं हुआ था, मन की चंचलता माधो परसाद मिस्र इंदूमती कि सुरिलाल गोस्वामी 11 वर्ष का समय आचार रामचंशुक्ल दुलाई वाली बंग महिला तो आपका उत्तर हो जाएगा यहाँ पर ए मन की चंचलता जो माधो परसाद मिस्र की कहानी है यह सरसोती पत्रिका में प्रकासित नहीं हुई थी लेकिन अब आपके मन में सवाल उठता होगा कि आकिर फिर किस पत्रिका में प्रकासित हुई तो लिख लिजिए सुधरसन पत् प्रिनात भट्ट था, हार की जीत सुदर्शन की पहली कहानी थी, हार की जीत उर्दू पत्रिका हजार दास्ता में छपी थी, अठनी का चोर, सच का सोदा, साइटिल की सवारी, सुदर्शन की रचना है, तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा आपका C, इन में से गलत कौन सा होग तो सी गलत होगा, क्योंकि हार की जीत का प्रकासन उननीस सो वीस इसवी में हुआ है, उननीस सो वीस इसवी में किस पत्रिका में, तो सरस्वती पत्रिका में, हार की जीत सरस्वती पत्रिका में, उननीस सो वीस इसवी में प्रकासित हुआ, अब कहेंगे कि आपकी नहीं सरम बलकि सुदर्शन की कुछ कहानिया हजार दास्ता में भी प्रकासित होती थी अगर आपने पढ़ाओगा तो और भी कहानिया है इनकी जो हजार दास्ता में प्रकासित होती थी लेकिन हार की जीत कहानी 1920 में सरस्वती पत्रिका में प्रकासित हुई थी निम्ण में से कहानी और कहानिकार का कौन सा बेमेल जोड़ा है या कौन सा असत्य है वारेन हेश्टिंग का शान उद्धे प्रकास कवये और काला पानी निर्मल वर्मा तिरिया चरितर शिव मूर्ती बेटों वाली विध्वा गुलाब राये आपका उत्तर हो जाएगा डी बेटों वाली विध्वा गुलाब राये का नहीं प्रेम चंद का है निम्ण में से कौन सा नाटक भारतेंदु का नहीं है नील देवी प्रेम जोगनी रणधीर प्रेम मोहनी भारत दुर्दसा तो आपका उत्तर हो जाएगा सी रणधीर प्रेम मोहनी आपका उत्तर यहां पर होगा अगला प्रास्ण देखें निम्न में से असत विकल्प कौन सा है जैसंकर प्रसाद का इरावती उपन्यास अधूरा है इरावती उपन्यास गुप्त कालीन ऐतिहासिक प्रिष्ट भूमी पर लिखा गया है गलत इरावती उपन्यास 1940 में हुआ यह भी सही है तो इसमें से आपका असत्य विकल्प होगा बी निम्न में से असत्य विकल्प कौन सा होगा प्रेमचंद का अधूरा उपन्यास मंगलसूत्र है पुस्पा मंगलसूत्र उपन्यास की पात्र है रामबिला सर्मा शेवा सदन की मुख्य समस्या भारती परदिनारी की पराधिनता को मानते हैं अमरित राई के अनुसार प्रेमचंद की रचना काया कल्प अनातोले फ्रांस के थायस का भारतीय परिवेस में रूपांत्रण है डी होगा आपका डी गलत है असत्य पूछा गया है क्योंकि काया कल्प यहाँ पर जो दिया गया यह अहंकार अमरित राई के अनुसार प्रेमचंद की जो रचना है अहंकार अनातोले फ्रांस के थायस का भारतीय परिवेस में रूपांतर है तो आपका उत्तर हो जाएगा यहाँ पर डी निम्न में से असत्य विकल्प कौन सा है हंस पत्रिका छायावाद की समर्थक थी सुध का कथन है कि छायावादी कवियों को आद्रिस प्रियतम कोई मध्यूगीन ब्रह्म या ऐसा रहसमय सक्ति की धारणा नहीं थी जो विश्व से विचित अपने में ही इस्थित रहे हलो अभी क्लास के बाद बात करते हैं चायावाद क्या है लेख नामोर सिंका है तो यहाँ पर इन में से आपका गलत विकल्प कौन सा होगा आपका विकल्प होगा डी चायावाद क्या है मुकुर्धर पांडे का है नाकी नामोर सिंका मुकुर्धर पांडे का है ज्यान रखिएगा कि निमन में से असत्य विकल्प कौन सा है पेपर बेट कहानी के लेखक गरीराज की सोर है पेपर बेट नाटक के लेखक रमेश उपाध्याएं हैं कृष्णार यूद्ध नाटक के लेखक लक्ष्मी नारान मिश्र हैं बस्ती खिले गुलाब की केधार्नाथ अगरवाल की रचना है तो यहां पर आपका उत्तर हो जाएगा सी कृष्णार्जुन युद्ध नाटक जो है वो माखनलाल चतुवेदी का है लक्षमी नारायन मिस्र का नहीं है किसका है जरूर ध्यान रखियेगा निम्न में से असत्य विकल कौन सा है देवताओं की छाया में चरवा है उ इम्चन है तो आपका उत्तर यहां पर हो जाएगा बी जो यहां पर रजत सिखर दिया गया है यह रजत सिखर प्रहसन विधा की रचना नहीं है बलकि नाटे गीत है सुमित्रा नंदन पंत का रजत सिखर एक नाटे गीत है प्रहसन विधा की रचना नहीं है पूपावती क यह उत्तर हो जाए गसी असोग तिवारी ने कहा है पूपवति को साहित्य सागर की मरकट मनी ध्यान रखना बहुत ही महत्पूर्ट अत्थ है और इतनी आसानी से हर जगह जो आप यहां तथ देख रहे हैं हर जगह आपको एक ही साथ उपलब्ध नहीं हो पाहेंगे इसलिए क उनको तो PDF भेज दिया गया है उसे वो पड़ भी लेंगे फिर उत्तर यहां से कर लेंगे यदि आप भी नए है चैनल पर देख रहे हैं और आपको भी साहित्त की एक जलक का PDF चाहिए तो बगेर किसी फीज के आप हमारे WhatsApp पर साहित्त की एक जलक लिख कर भेजेंगे तो यह PDF आपको उपलब्द करा दी जाएगी निम्ण में से कौन सी रचना धर्मदास की है आपका उत्तर हो जाएगा बी उग्र गीता धर्मदास की रचना है बाकि भगतारण बहुतारण आगाध मंगल अनुराग सागर यह सब कवीर पर हैं निम्ण में से असत्य विकल्प कौन सा आप है प्रेमचंद को भासा का जादूगर गजानन माधों मुक्तिबोध ने कहा गलत है जैनेंद्रे ने कहा है तो पहला ही गलत होगा बिम्ब का जादूगर माखनला चतुरवेदी को कहा जाता है सही है रूप सिंग चंदेल ने कमलेशर को सब्दों का जादूगर कहा सही है राम ब्रिक्च बेनी पूरी को कलम का जादूगर कहा जाता है देखे राम ब्रिक्च बेनी पूरी ने कहा है इसको सही कर लीजिएगा राम ब्रिक्च बेनी पूरी ने कहा है कलम का जादूगर यहां ध्यान रखना है आपको तो इसको आप हटा ही देजिए अगर तो भी कोई दिक्कत महीं है तो आपका उत्तर यहां पर जो असत्य विकल्प होगा दो असत्य हो रहे हैं पहला भी असत्य हो रहा है ध्यान रखिएगा पहला और चौथा ये दोनों असत्य हो रहे हैं तो चाहे हटा दीजिए चाहे सही कर लीजिएगा सूर्दास जब अपने विशय का वर्डन सुरू करते हैं तो मानो अलंकार सास्र हाथ जोड़कर उनके पीछे दोड़ा करता है उपमाओं की बाढ़ आ जाती है रूपकों की वर्षा होने लगती है कथन किसका होगा तो हजारी परसाद दुवेदी का है उत्तर हो जाएगा आपका बी हजारी परसाद दुवेदी निम्न में से असत्य विकल्प कौन सा है संत कभियों में कभीर के बाद के कभी वैसे ही दिखाई परते हैं जैसे चंद्रोदे के बाद नचतर मालिका हैं बच्चन सिंग का कथन बिल्कुल सही कर्मबीर पत्र को राष्टिय जागन का अग्रदूत माना जाता ये भी सही है एक भारती आत्मा माखनला चतुरवेदी के संपादन में कर्मबीर का प्रकासन इलाहाबाद से हुआ गलत है जबलपूर से हुआ था ना की इलाहाबाद से जबलपूर से हुआ था इलाहाबाद से नहीं बनन में बागन में बगरो वसंते पदमाकर की इस पंक्ती का अर्थ सब्द की द्रिश्टी से कौन सा सक्ती इसमें है अविधा लक्षना वेंजना या इनमे से कोई नहीं तो आपका उत्तर हो जाएगा भी लक्षना सब्द सक्ती इसमें आपको मिलेगा आधुनिक हिंदी साहिती के इतिहास में राजा दोय नाम से कौन रचना कार हैं तो आपका उत्तर हो जाएगा राजा लक्षमर सिंग और राजा सी उपरसाद सितारे हिंद निम्न में से असत्य विकल्प कौन सा है उसने कहा था को हिंदी कहानी का माईली स्टोन कहा जाता है गुलेरी जी ने अपने जीवन में मात्र पांच कहानिया लिखी गलत है गुलेरी जी ने अपने जीवन में मात्र तीन कहानिया लिखी है नाकी पांच बुद्धु का काटा सुखमय जीवन गुलेरी की कहानी है उसने कहा था कि प्रिष्ट भूमी पर्थम महायुद्ध है बिल्कुल सही है तो इन्होंने जो तीन कहानिया लिखी है वो तीन यह है उसने कहा था बुद्धु का काटा और सुखमय जीवन निम्न में से कौन सी रचना दुस्यंत कुमार की नहीं है तो आपका उत्तर हो जाएगा ए युगधारा दुस्यंत कुमार की नहीं है ये नागारजुन की है बाकी साये में धूब सूरिका स्वागा जलते होए वन का वसंत ये सब दुस्यंत कुमार की है कौन सी नहीं है तो य पुधा से थे समन्मई से मतवाला से भारतेंदु के यात्रा विर्तांत संबंधी कौन सी रचना लिखी है आपका उत्तर हो जाएगा सी सर्यू पार की यात्रा लिखा लखनों की यात्रा लिखा हरिद्वार की यात्रा लिखा बैजनाध्धाम की यात्रा लिखा ये सब भारत साथ गलत नेता जी कहिन मनोहर स्याम जोसी का है मनोहर स्याम जोसी का है कंकाल जैसंकर प्रसाद का है सही है तो नेता जी कहिन इसको लिग ली जिएगा मनोहर स्याम जोसी का दिक्षा उपन्यास किस पर आधारित है महाभारत पर रामकथा पर भरमर्गी प्रकास पर या वेदो की मोसने आपका्याइगा उत्तर जाएगा दीछिप अपन्यास राम कथा गई है किने लोगों को पता है कमेंड जरू बता यह आप लोगों के छोड़ रहे प्रश्न अगर आप लोग बताते हैं तो अच्छी बाते नहीं कमेंट आता है लोगों का बहुत कम लोगों का आता है या नहीं पता है आप लोगों को तो कल की कच्छा में यानि कल साहित की एकजलक 16 में आपको बताएंगे बताएंगे न आप लोग कमेंट करके पहले का है नरेंद्र कोली का है जुगलबंदी उपन्यास के लेखक कृन है आपका उत्तर हो जाएगा गिर दास निम्ण में से कौन सा सुमेलित नहीं है कस्तूरी कुंडल बस है मैंत्रेई पुस्पा कुछ कही कुछ अनकहनि महादेवी वर्मा जो कहा नहीं गया कुछ मंचल कह व्यास कैसी कही गोपाल प्रसाथ व्यास तो आपका उत्तर हो जाएगा वी कुछ अनकही यह सीला जुन्जु लेकक संसमरन लेकक भी यह कथन किसका है तो आपका उत्तर हो जाएगा ए पदम सिंग सर्मा का यह कथन है लोचन परसाथ पांडे की यात्रा विर्तान हमारी यात्रा का प्रकाशन किस पत्रिका में हुआ था तो आपका उत्तर हो जाएगा ए इंदू पत्रिका में हमारी यात् कारमन की कहानी कानों में कंगना में नरेंद्र योगी सवर के पास भेंट सरूप क्या नहीं ले जाता है तो आपका उत्तर हो जाएगा भी एक सौण कलस बाकी जोड़ा पितांबर ले जाता है पांच सौण मुद्राय ले जाता है दो कनक कंगन ले जाता है जिसे कनक कंगन को ये उठा लेती ye ृ के तो किरन उठा लेती हैं तो एक स्वन कलस नहीं ले जाता ये हैं पूछा गया है यें क्या नहीं ले जाता है जलदबाजी करेंगे तो प्रस्ष्म है गलट हो जाएगा ध्यान रखियेगा तुम आंती चंदा कर्ज कोड का रोग होता है एक बार लगने से तन तो गलता ही है मन भी रोगी हो जाता है यह कथन किस कहानी का है तो आपका उत्तर हो जाएगा डी राजा निर्बंसिया का है नाखुन क्यों बढ़ते हैं इसके बारे में असत्य विकल पहुंसा है यह कल्पलता न प्रतीक है मनुस्यता का नहीं यह विचार परदान व्यक्तिनिस्ट निबंध है बिलकुल सही है तो इसमें घलत कौन सा होगा सी गलत होगा क्योंकि नाकून का बढ़ना पसुता का प्रतीक है नाकी मनुस्यता का तीन में धक एक के ऊपर एक बैठे थे उपर वाले ने कहा जूक सौक, बीच वाला बोला, गम सम, सबसे नीचे वाला पुकारा गए हम। ये कफन किसली बंध का है, भारत वरसोनती कैसे हो सकती है, सिसंभू के चिट्थे, उत्त्रा फालगुनी के आज़पास, कविता क्या है, तो आपका उत्तर हो जाएगा ए भारत वर्सोनती कैसे हो सकती है प्रशन कैसे लग रहा है कमेंट करके जरूर बताईएगा यदि आप नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को जादा से जादा आप लोग सेर करें जो वीडियो पब्लिस है ताकि और भी लोगों को इसका लाब मिल सके और निबंद की इकाई से इस समय नया बैच चल रहा है निबंद होगा निबंद के बाद अन्य विधा होगी उसके बाद में फिर भी काई एक आ जाएंगे हम लोग भासा होगा फिर इंदी साहित का इतिहास होगा इसी करम में हम लोग आगे बढ़ते हैं साइकलिक बैच हमारे यहां चलता है इससे पहले आपका कितना छूड़ गया उससे मतलब नहीं है आप जहां से जुड़ेंगे वहीं से आपको नया बैच होगा जी सिखाई से आप जुड़ेंगे सिड्यूल यह होता है कि मॉर्निंग में आपको दस बज़े पीडिया जाता है प्रते दिन दस बज़े टेश्रीज दिया जाता है प्रते दिन दोपहर में धाई बज़े डिस्क्रिप्टिव वीडियो लेक्चर दिया जाता है टाइम का बाउंडेशन नहीं है धाई बज़ बेद में नहीं है तो वीडियो का लिंक आप आपके वॉट्यप पर रहेगा आप देंग सकते हैं तो इन सारी चीजों की जानकारी के लिए आप हमारे दिये गए नंबर पर व소पस अनकरी ले सकते हैं एक बार नंबर प्रीALLY करा देगे रहा हूं सकते लिख लिजिए 58as idee 58 is final डबल 004 इस नंबर पर आप वाट्सप्थ करके आप सारी जानकारे senior ले यह प्साइट के एक जलक कर इस नंबर पर वाट्सप्थ करेंगे तो आपको साहिट के एक जलक के पीडिक भी मिल जाएगी उसके लिए कोई चार्ज नहीं लगेगा असाल का एक दिन नाटक में निम्न कथन किसका है मैं आपका कष्ट समझ रही हूँ जो भी सहायता मुझसे बन पड़ेगी अवस्य करूंगी यह कथन किसका है तो आपका उत्तर हो जाएगा सी प्रियंगों मंजरी का है आग्रा बजा नाटक में क विशाल समुद्र में एक लंबी और अनिस्चित यात्रा है आपका उत्तर हो जाएगा भी मोहन राकेस ध्यान रखिएगा तो इस तरीके से यह 50 प्रशन थे 15 वी सिरीज थी कल साहित के एक जलक के 16 वी सिरीज होगी बाकि आप हमारे हैं बैट जोइन करना चाहते हैं तो मैं झाल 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 झाल